हरियाणा की तीन भर्तियों की बड़ी खबर। जी हाँ साथियों, एक भर्ती का रिजल्ट जारी किया गया है और दो भर्तियों की और भी जानकारी आई है। अगर आप तीनों भर्तियों के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन पाना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं और आपको हरियाणा की सभी भर्तियों की धमाकेदार रूप से सबसे पहले इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए आप देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। पहली खबर ये है साथियों कि हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल भर्ती के जो सिक्योरिटी फॉर्म है वो आपको ऑनलाइन भरना है, उसका लिंक एक्टिवेट हो चुका है। ये लिंक हमने आपको तुरंत प्रोवाइड करवा दिया था। जैसे ही तीन बजे के बाद ये लिंक एक्टिवेट हुआ तो सबसे पहले आप तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाई गई थी। साथियों, हमने सुबह ही बता दिया था कि लिंक एक्टिवेट होते ही हम Telegram Channel पर ये जानकारी प्रोवाइड करवा देंगे, इसलिए आप भी हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं कि भविष्य में जो पीडीएफ वगैरह हैं वो हम यहीं पर सेंड करते रहते हैं। चलिए साथियों, अब दूसरी भर्ती के बारे में देख लेते हैं। ये देख सकते हैं साथियों, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। ये नोटिस है साथियों, जो लेक्चरर की पोस्ट निकली हैं एचपीएससी में, उनके ऊपर ये दूसरा नोटिस जारी किया गया है। एक बार इससे पहले भी कोरिजेंडम एचपीएससी के द्वारा जारी किया गया था सत्रह दिसंबर को, उसी से रिलेटेड ये नोटिस जारी किया गया है। उस कोरिजेंडम में बताया गया था कि जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन है वो रेगुलर मोड में होनी चाहिए, वही कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। उसके बाद इसमें बताया गया है कि सकते हैं query have been received from some candidates, यानी कि कुछ कैंडिडेट के क्वेश्चन थे, उन्होंने पूछा था कि UG degree holder are eligible, यानी कि यूजी डिग्री वाले एलिजिबल हैं क्या, कौन सी टर्म एंड कंडीशन से, कि जो सत्रह दिसंबर को कोरिजेंडम डाला गया था उस टर्म एंड कंडीशन के तहत ये कैंडिडेट यानी कि यूजी डिग्री वाले एलिजिबल हैं या नहीं, ये क्वेश्चन था उनका। तो साथियों, इसके ऊपर उन्होंने जवाब दिया है कि आपकी किसी भी तरह की क्वालिफिकेशन हो, चाहे यूजी हो या पीजी हो, वो आपकी रेगुलर मोड में होनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। ये बात इन्होंने की है, चाहे वो यूजी हो या पीजी हो। उनतीस तारीख का नोटिस है साथियों, देख सकते हैं, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो देख सकते हैं। ये पॉइंट नंबर छः के बारे में ये चर्चा की गई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर है ग्यारह स्लैश दो हज़ार इक्कीस। चलिए अब लास्ट नोटिस देख लेते हैं किस भर्ती का रिजल्ट जारी किया गया है। ये रिजल्ट भी साथियों एचपीएससी के द्वारा ही जारी किया गया है। रूरल कम्युनिटी थिएटर ऑर्गेनाइजर की पोस्ट थी, इसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है साथियों। एक ही पोस्ट थी, ये देख सकते हैं, अभी अभी ये रिजल्ट आया है। तो ये तीनों भर्तियों की अपडेट आप तक पहुंचाई गई है। ऐसे ही अपडेट रेगुलर पाने के लिए चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।